Good morning students, myself Shivam Arora from Silver Bells Mansarovar, Palanpur. Today I am here for the chapter of second of class 7, the motions of the earth. Okay students, आज हम हमारे चैप्टर से पढ़ने से पहले हम थोड़ा जो मोशंस है उसके बारे में देखेंगे, rotation and the revolutions. Have you noticed that the toy you play with such a tops and the disc rotate on their own axis? क्या कभी आपने नोटिस किया है कि कोई जो टॉयज़ या कोई डिस्क होता है वो ऑटोमेटिकली कैसे रोटेट होता है? वैसे जैसे हमारा अर्थ रोटेट होता है सिमिलरली वैसे वो भी सेम डिस्क या कोई टॉयज़ होते हैं वो भी वैसे रोटेट होते हैं, वो भी ऑन it axis, अपने खुद के एक्सिस पे। You must have taken a ride in the ferry wheels in the fair. आपने जब भी आप कभी मेले में जाते होंगे आपने वहाँ पे अपना जो फेयर्स होते हैं वहाँ पे भी आपने बहुत राइड ली होगी आपने। While the seat rotate around their axis they revolves in the circular manner. आप जैसे ही वो राइड पे बैठते हो आपको यहाँ पे देखो फेरी व्हील्स जो फन फेयर की होती है वो राइड की आपको फ़ोटो दी गई है। अब जैसे ये रोटेट होता है वैसे ही जो अंदर की सीट्स है वो भी रोटेट होती है। तो दोनों चीज़ रोटेट होती है, उसकी सीट्स है वो भी रोटेट होती है और जो इसकी पूरी राइड है वो भी रोटेट होती है। लाइक अदर सेलेस्ट्रल बॉडीज़, जैसे अदर सेलेस्ट्रल बॉडीज़ है हमारे यहाँ पे सैटेलाइट्स में, वैसे ही उसी तरीके से होती है। सर जैसे हमारे सैटेलाइट्स मून है जो रोटेट होता है उसी तरीके से ये भी रोटेट होते हैं। The earth also moves in a two ways. हमारा जो अर्थ है वो भी टू वेज में मूव होता है, रोटेशन एंड द रिवोल्यूशन. अब रोटेशन क्या है? रोटेशन है moving on it axis and the revolution क्या है? Revolving around the sun. The earth rotate on it own axis and also revolves around the sun. अब अर्थ क्या है? अपनी ओन एक्सिस में घूमता है and also revolves around the sun. जो सन के रिवॉल्व्स, सन के भी खुद भी घूमता है और साथ साथ में क्या है, सन के अराउंड भी घूमता है। अब हम यहाँ पे आपको एक मैं आपको फिगर दिखाऊंगा नीचे जो आपको यहाँ पे दिखाई गई है। Erect a pillar on your school ground, note down the details as given in the table. अब आपको ये आप घर पे भी इस तरीके का एग्जाम्पल देख सकते हो, जैसे आपको 2.2 में दिया गया है measurement of a pillar shadow. अब आप देख रहे हो यहाँ पे एक पिलर है, उसके ऊपर क्या है, क्रो बैठा हुआ है। अगर आप जैसे ही देखते हो कि जो सन है, अगर सन एकदम लेफ्ट साइड में हो, एकदम नीचे हो यहाँ पे, तो उसकी शेडो आपको दिखेगी बहुत दूर तक जा रही है। अब जैसे ही जैसे सन थोड़ा ऊपर होता जाता है उससे क्या होती है, शेडो और छोटी होती जाती है। अब लास्ट में जैसे देखोगे कि यहाँ पे सन हमारे सिर के अगर ऊपर होता है तो शेडो उसकी क्या हो जाती है, बहुत ही छोटी हो जाती है।
वैसे ही आपको एक ये एक्टिविटी थी, आप घर पे भी ऐसे जस्ट ट्राई कर सकते हो कोई भी थिंग्स के साथ। ओके, अब इसके बाद हम हमारा नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं, what does rotation of the earth mean. जो अर्थ का रोटेशन है वो उसे क्या कहते हैं वो देखते हैं हम। As the earth rotation on imaginary axis, the speed of rotation at the point along the equator is approximately sixteen hundred seventy kilometre per hour. जो यहाँ की जो अर्थ की जो रोटेशन है इमेजिनरी एक्सिस, वो क्या है, स्पीड, उसकी स्पीड की रोटेशन कितनी है, sixteen hundred seventy kilometres per hour है। और take twenty four hours to complete rotation. जो अर्थ हमारा जो वन डे का जो रोटेशन कंप्लीट करता है कितने आवर्स में करता है, ट्वेंटी फोर आवर्स में करता है। Why is the sun seen only during the day and the moon at night? Sun हमें क्यों खाली दिन में ही दिखता है, नाइट में क्यों नहीं दिखता? ये क्वेश्चन हमारे दिमाग में होगा। जैसे इसके नीचे दूसरा एक क्वेश्चन है, how are the day and the night cause. अब डे और नाइट कैसे अलग अलग टाइम पे होता है। You must probably have thought about a such question. हम ये सारे दोनों क्वेश्चन के बारे में सोचते होंगे। ओके, उसी के थ्रू हमें यहाँ पे एक आपको एक मैं फ़ोटो देख रहा हूँ, वहाँ से देख सकते हो। अगर सन के आगे का जो पार्ट है वो हमेशा क्या होता है, एकदम डे वाला होता है, और जो उसके पीछे का जो पार्ट होता है, जो सन के अर्थ का जो पार्ट होता है आगे वाला सन के सामने, वो डे का पार्ट होता है, और जो पीछे का पार्ट होता है वो कौन सा पार्ट होता है, नाइट का पार्ट होता है। आपको प्रॉपरली यहाँ पे इमेज के अंदर देखने मिल रहा होगा, जहाँ पे पूरा ब्लैक वाला पोर्शन है वहाँ पे आपको स्टार्स एंड मून देखने मिल रहे हैं, और जहाँ पे आपको वाइट वाला ये पोर्शन है इस फिगर के अंदर, वो कौन सा पोर्शन है, डे वाला पोर्शन है। ओके, अब हमारी नेक्स्ट एक्टिविटी पे जाते हैं, उसके नीचे ही है 2.4 वाली के डे और नाइट को किस से होती है। जैसे कि आपको यहाँ पे एक एग्जांपल दिया गया है, यहाँ पे आपको एक सर्कल दिया गया, उसे क्या बोला गया है, ग्लोब ऑफ the earth, और सामने आपको एक टॉर्च रखी गई है, आप उस टॉर्च को समझ सकते हो कि वो एक वन टाइप ऑफ सन है। जैसे ही वहाँ से लाइट आ रही है तो ये जो ग्लोब ऑफ अर्थ है यहाँ पे इसका हाफ पार्ट वहाँ पे लाइट गिर रही है, तो ये पार्ट हमारा कौन सा हो गया, सन वाला पार्ट हो गया। और जो पीछे का पार्ट है जो ब्लैक वाला, वो हमारा पार्ट कौन सा हो गया, नाइट वाला पार्ट हो गया। ओके बच्चों, जैसे आप देख रहे हो कि ये वाइट वाले पार्ट में हमें क्या मिलेगा, डे मिलेगा, और जो नाइट वाला पार्ट है हमें वहाँ पे क्या मिलेगा, जो पूरा ब्लैक वाला पार्ट है उसमें हमें क्या मिलेगा।